हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ kabuli chane ke chhole कैसे बनाते हैं। होटलों में जैसे kabuli chane ke chhole हम लोग को मिलते हैं, वैसे हम घर में कैसे बना सकते हैं। तो देखिए, मैंने ये 150 ग्राम लगभग काबुली चना 3-4 घंटे पहले फूलने डाल दिया था। तो ये अब अच्छे से भीग चुके हैं और अच्छे से फूल भी चुका है। तो हम इसे कैसे बनाते हैं, इसमें क्या क्या चीजों की जरूरत पड़ेगी, तो आइए इसे हम जानते हैं। तो मैंने इस छोले बनाने के लिए क्या क्या लिया हुआ है, तो आप देख सकते हैं मैंने एक ये तेजपात लिया हुआ है और ये 2 से 3 ग्राम लहसुन और अदरक का पेस्ट बना लिया है। 2 मैंने हरी मिर्च ली हुई है जो कि मैंने काट ली है। एक मैंने मीडियम साइज का प्याज काटा हुआ है और ये है मेरा जीरा मरीच का पाउडर। देख रहे हैं मैंने ये 1 से 1.5 ग्राम लगभग लिया हुआ है। और ये है हल्दी, हल्दी मैंने भी 1 से 1.5 ग्राम ली हुई है। और ये है मैंने लिया हुआ है गरम मसाला, तो गरम मसाला 2 ग्राम ले लें। और ये है नमक, नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। मिर्ची भी आप ज्यादा कम डाल सकते हैं, अगर आपको तीखा खाना हो तो मिर्ची ज्यादा डाल लें, कम खाना हो तो कम डालें। और ये मैंने एक मीडियम साइज का टमाटर काट लिया है। तो चलिए हम इसे बनाते हैं, कैसे बनाते हैं वो आइए देखते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो छोले को मैं कुकर में बनाने जा रही हूँ क्योंकि कुकर में बने हुए छोले के अच्छे स्वाद आते हैं। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कुकर गर्म हो चुका है, अब मैं इसमें डालती हूँ तेल। तो मैं सरसों का तेल यूज कर रही हूँ, आप लोग भी सरसों का ही तेल यूज करें क्योंकि इससे छोले अच्छे स्वाद आते हैं छोले में। देखिए, ज्यादा तेल नहीं डालना है, अपने अनुसार डालना है, ज्यादा तेल भी अच्छा नहीं होता खाने के लिए। अब थोड़ा सा तेल को गर्म होने देंगे, लगभग तेल गर्म हो रहा है। अब हम इसमें सबसे पहले तेजपात डालेंगे। देख रहे हैं ये तेजपात हम डालेंगे एक, इसको हमने डाल दिया। अब थोड़ा सा होने देंगे इसको। इसके बाद हमें प्याज और मिर्ची दोनों साथ में डालनी है, क्योंकि साथ में डालने से मिर्ची उड़ती नहीं है ज्यादा, तो इसलिए प्याज और मिर्ची हम दोनों साथ में डालेंगे। और अब इसे थोड़ा सा लाल होने देंगे। थोड़ा सा ब्राउन होने के बाद इसमें हम चने डालेंगे। देखिए, ये प्याज अब हल्का ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम चना डालेंगे। तो अब चना डालते हैं इसमें।
अब चना डाल के इसको थोड़ा सा चलाना है और हल्का सा चना को भी फ्राई होने देना है। देखिए चना फ्राई हो रहा है। जब तक ये चना फ्राई होता है तब तक हम टमाटर में सारे मसाले डाल देते हैं। ये मैंने जो लिया था जीरा मरीच का पाउडर, हल्दी पाउडर और ये गरम मसाला का पाउडर। और नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल लें। मैं भी अपने स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार नमक डालें। टमाटर में सारे मसाले डालने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें, जिससे मसाला भीग जाए अच्छे से। देखिए इतना ज्यादा नहीं डालना, अच्छे से ये भीग जाए ऐसे। अब देखिए चना हल्का हल्का फ्राई हो रहा है। अब इसमें मैंने जो अदरक और लहसुन का पेस्ट बनाया था वो मैं चने में डाल देती हूँ। ये भी हल्का फ्राई होगा। पहले इसलिए मैंने नहीं डाला क्योंकि ये चिपक जाता है और जल जाता है, तो अभी डालने के बाद ये अच्छे से फ्राई होगा। और इसको अब अच्छे से मिक्स कर दें। इसको चने के साथ लहसुन को भी फ्राई होने दें, अभी मसाला नहीं डालना है। देखिए ये चना फ्राई हो चुका है। मैंने इसे 4-5 मिनट तक फ्राई किया है। आप भी इसे 4-5 मिनट तक ही फ्राई करें, ज्यादा नहीं फ्राई करें क्योंकि चना सूख जाएगा। तो अब हम इसमें मसाला डाल लेंगे जो मैंने लिया था, टमाटर, जीरा मरीच, गरम मसाला, नमक, हल्दी। अब इसमें डाल देंगे और इसे भी फ्राई करेंगे लगभग 5-6 मिनट। अच्छे से मिक्स कर दें, इसे सूखने दें और इसे 5-6 मिनट तक फ्राई करें। देखिए अब ये छोले फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे, लेकिन याद रखें इसे बहुत कम गैस पे इसे फ्राई करना है, ज्यादा आंच नहीं होना चाहिए। तो मेरे छोले फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें पानी डालते हैं। देखिए पानी कितना डालना है। पानी लगभग इसमें 1 गिलास डालना है, थोड़ा सा ज्यादा भी डाल सकते हैं। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ। इसमें थोड़ा सा और पानी डाल रहे हैं। लगभग मैंने इसमें 1.5 गिलास पानी डाला है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि कुकर में मसाला इधर उधर भी लग गया है, तो इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
अब इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने। अब कुकर का ढक्कन लगा देते हैं। का ढक्कन लगा लेंगे और इसमें 4 सीटी लगने देंगे। 4 सीटी तक वेट करेंगे। याद रखें कम आंच पे ही इसे पकाना है, 4 सीटी लगने देना है। देखिए मैंने आंच कम करके रखा हुआ है गैस का। अब इसे 4 सीटी आने देंगे। देखिए दोस्तों, मैंने 4 सीटी कुकर में लगा दिया है। अब इसका भाप भी निकल चुका है। अब मैं कुकर खोल के आपको दिखाती हूँ छोला कैसे बना। देखिए छोला बनके तैयार है। देख सकते हैं आप छोला कितना अच्छा बना है। आप भी घर में इसे बनाएं, ट्राई करें, बहुत अच्छा लगेगा खाने में। आप इसे पूड़ी के साथ, रोटी के साथ, चावल के साथ, पुलाव के साथ, ये किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो अब हम वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें। Thank you.